Hello viewers, welcome to healthy cooking lab. Valentine day के लिए मैंने दो रेसिपी आपके साथ मेरे चैनल पे पहले ही शेयर की हुई है और आज मैं Valentine day पे आप किसी को गिफ्ट कर सको ऐसी बहुत ही yummy chocolate red velvet cookies की रेसिपी शेयर करूंगी। तो थोड़ी सी टिप्स और ट्रिक्स के साथ आज की Red Velvet Cookies की रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने टू टेबलस्पून मिल्क में half teaspoon vinegar mix किया है। अगर आप विनेगर यूज़ नहीं करते हैं तो लेमन जूस ले लीजिए इसकी जगह पे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसे पाँच से दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे। यहाँ पे मैंने वन फोर्थ कप बटर लिया है। अब इसमें हम half cup powder sugar mix कर देंगे। बटर और शुगर को पहले अच्छे से इस तरह से फेंट लेंगे और मिक्स कर लेंगे इसे। अब इसके ऊपर एक स्ट्रेनर रखेंगे और इसमें सारे सूखे इंग्रेडिएंट्स छान लेंगे। एक कप मैदा लिया है मैंने यहाँ पे और वन टीस्पून मैंने यहाँ पे कोको पाउडर लिया है। अब इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर लेंगे और इसको अच्छे से छान लेंगे। अब जो विनेगर वाला हमने मिल्क तैयार किया था उसमें वन फोर्थ टीस्पून जितना वनीला एसेंस डालेंगे और इसमें तीन से चार ड्रॉप जितनी रेड जेल कलर डाल रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर कलर है रेड कलर तो वो डाल दीजिए, पर मैंने पहले भी बताया था कि आपको रेड कलर का प्रॉपर रिजल्ट चाहिए तो आप पाउडर कलर नहीं जेल कलर यूज़ कीजिए। अब इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें one fourth teaspoon baking soda डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे। कभी भी ध्यान रखिए कि बेकिंग की आप कोई भी रेसिपी को बना रहे हो उसमें बेकिंग पाउडर जितना ले रहे हैं उससे आधी क्वांटिटी में आपको बेकिंग सोडा लेना है। अब इसे थोड़ा थोड़ा करके हम आटा गूंथना चालू करेंगे Cookies का। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपको मेरी recipes पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी न्यू recipes जब भी आए तब उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए, Cookies का आटा तैयार हो गया है। अब हम इसे फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए सेट करने के लिए रखेंगे। अब इस तरह से एक प्लेट लेंगे और इसको ऑयल या तो बटर से ग्रीस कर लेंगे। इस तरह से इस तरह से इस नाप का बटर पेपर काट के मैं इसमें रख रही हूँ ताकि Cookies नीचे से चिपके नहीं और जले नहीं। अब इसके ऊपर भी हम एक बार वापस ऑयल या तो बटर से ग्रीस कर लेंगे। अब इस तरह से एक कढ़ाई में स्टैंड रखेंगे और इसको ढक के लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए प्रीहीट होने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद आटे को इस तरह से स्पून से लेना है ताकि सारी Cookies एक नाप की बने और इस तरह से इसे हाथ में लेके हल्के हाथों से इसकी कुकी तैयार करेंगे। ज़्यादा दबाना नहीं है वरना इसमें से बटर छूटने लगेगा।
इस तरह से हल्के हाथों से दबा के Cookies का शेप देंगे। इसी तरह से स्पून की मदद से हम सारी Cookies तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से सारी Cookies तैयार कर ली है। अब इसे हम कढ़ाई में सेट करेंगे। प्री हीट की हुई कढ़ाई में इस तरह से Cookies को रखेंगे और इसे thirty to thirty five minute के लिए बेक होने देंगे स्लो फ्लेम पे। फिफ्टीन मिनट के बाद एक बार वापस कढ़ाई को खोलना है और थोड़ी बहुत कुकी बेक हो गई होगी, उसके बाद हम इसके ऊपर चॉकलेट चिप्स से गार्निशिंग करेंगे। ध्यान रखिए कि ये प्रोसीजर बहुत ही संभाल के करना है, वरना हाथ जलेगा आपका, और बहुत ही स्पीड में करना है ताकि कढ़ाई में से सारी गर्मी ख़त्म नहीं हो जाए, इसलिए थोड़ा सा जल्दी करना है। देखिए सारी Cookies पे इस तरह से चॉकलेट चिप्स डाल के वापस से इसे पच्चीस मिनट्स के लिए बेक करने के लिए रखेंगे। टोटल हमें इसे पैंतीस मिनट्स के लिए बेक करना है। फिर भी आपकी कढ़ाई और गैस की फ्लेम पे डिपेंड है कि थोड़ा ज़्यादा या कम टाइम लग सकता है। पैंतीस मिनट के बाद इसे चेक करेंगे एक बार। देखिए हमारी Cookies बनके तैयार हो गई है। देखिए इस तरह से Cookies को चेक करेंगे, Cookies प्लेट में चिपक नहीं रही है, इसका मतलब कि हमारी Cookies बनके तैयार हो गई है। ये नीचे से थोड़ी डार्क भी हो जाएगी, उससे भी आप चेक कर सकते हैं इसे। शुरू में ये कुकी जब गर्म होगी तब आपको थोड़ी नरम लगेगी, पर जैसे ही ये ठंडी हो जाएगी फिर क्रिस्पी बन जाएगी। इसलिए इसे तुरंत क्रिस्पी करने के लिए ज़्यादा मत पकाइए, वरना ये बीच में से जल जाएगी। देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, है ना एकदम क्रिस्पी, और देखिए अंदर से भी इतनी जालीदार बनी है। इस Valentine day पे इस रेसिपी को फॉलो करके चॉकलेट Red Velvet Cookies घर पे बना के आप किसी को भी गिफ्ट कर सकते हो। तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और अब आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिए।